Hello everyone, welcome back to my channel Better Kids Education. So students, today we will study class 3rd English worksheet number 23. So students, in this worksheet we will study the topic grammar. तो बच्चों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों आइए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, gender is the fact of being male और female. Change the gender of the following nouns. बच्चों, जेंडर शब्द जो है वो मेल और फीमेल को बताता है कि कौन मेल है और कौन जो है फीमेल है। तो बच्चों अब यहाँ पर कुछ वर्ड्स हैं, कुछ नाउन्स हैं जिनको हमें जेंडर चेंज करना है। फर्स्ट है बच्चों ग्रैंडसन। ग्रैंडसन को हिंदी में बोलते हैं पोता। तो इसका जो फीमेल है तो फीमेल है इसका ग्रैंड डॉटर, इसे बोलेंगे हम पोती। नेक्स्ट है किंग। किंग मीन्स होता है राजा। तो जब हम वर्ड किंग का जेंडर चेंज करेंगे तो क्या होगा? क्वीन। क्वीन मीन्स होती है रानी। नेक्स्ट है एक्टर, इसका हम जेंडर चेंज करेंगे तो क्या होगा? एक्ट्रेस। नेक्स्ट है बच्चों ब्राइड। ब्राइड का जब हम जेंडर चेंज करेंगे तो क्या होगा? ब्राइड ग्रूम। ब्राइड ग्रूम बोलते हैं वर को, और जो ब्राइड होती है वो होती है दुल्हन। नेक्स्ट है हस्बैंड। हस्बैंड का जो जेंडर चेंज होगा वो क्या होगा? वाइफ, यानी कि हस्बैंड है पति को बोलते हैं और वाइफ होती है पत्नी। नेक्स्ट है हॉर्स। हॉर्स का अपोजिट जेंडर है मेयर। हॉर्स मीन्स होता है घोड़ा और मेयर मीन्स होती है घोड़ी। नेक्स्ट है पिकॉक। पिकॉक मीन्स होता है मोर, तो इसका फीमेल जेंडर है पिहैन। पिहैन मीन्स होती है मोरनी। नेक्स्ट है पोएट। पोएट मीन्स होता है कवि, इसका फीमेल जेंडर है पोएटेस। पोएटेस मीन्स होती है कवयित्री। नेक्स्ट है डॉग। डॉग का फीमेल जेंडर है बिच। नेक्स्ट है हीरो। हीरो का फीमेल जेंडर है हीरोइन, यानी कि हीरो होता है नायक और हीरोइन होती है नायिका। नेक्स्ट है students, singular means only one. Singular का मतलब होता है केवल एक, whereas plural means more than one, जबकि जो प्लूरल होता है उसका मतलब होता है एक से ज़्यादा। क्वेश्चन है write the plurals of given words. अब यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, उनके हमें प्लूरल लिखने हैं। सो स्टूडेंट, फर्स्ट वर्ड है चेयर। चेयर मीन्स होती है कुर्सी, तो चेयर का प्लूरल है चेयर्स, बहुत सारी कुर्सियाँ। नेक्स्ट है बैग। बैग मीन्स होता है बैग, बैग का प्लूरल है बैग्स। नेक्स्ट है ऑरेंज। ऑरेंज का प्लूरल होता है ऑरेंजेज, यानी कि एक संतरा का हम बहुवचन बनाएंगे तो क्या होगा? बहुत सारे संतरे। नेक्स्ट है हाउस। हाउस मीन्स होता है घर, so plural of house is houses. Next है डॉल। डॉल मीन्स होती है गुड़िया, so plural of doll is dolls, बहुत सारी गुड़ियाँ। नेक्स्ट है लॉयन, लॉयन मीन्स होता है शेर, so plural of lion is lions. Next है की, की मीन्स होती है चाबी, so plural of key is keys. Next है हैंड, हैंड मीन्स होता है हाथ और plural of hand is hands. Next है मैन, मैन मीन्स होता है आदमी, so plural of man is man, बहुत सारे आदमी। नेक्स्ट है वोमेन, वोमेन मीन्स होती है औरत, so plural of women is women. Next question है fill in the blanks with correct words. तो बच्चों यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, जो भी इनमें से करेक्ट है हमें उसे यहाँ पर फिल करना है। फर्स्ट है वी एप्पल्स डेली, तो हम क्या फिल करेंगे यहाँ पर? बाय, ये वाला, वी बाय एप्पल्स डेली, हम रोजाना सेब खरीदते हैं। नेक्स्ट है a mouse lived in a hole और हॉल, तो कहाँ पर रहता है एक माउस? होल यानी कि बिल में। नेक्स्ट है the ships are in the sea, जहाज समुद्र में है। नेक्स्ट है today I am feeling weak, weak means होता है कमजोर और इस वीक मीन्स होता है सप्ताह, तो हम यहाँ पर फिल करेंगे डब्ल्यू ई ए के, आज मैं बीमार महसूस कर रहा हूँ या कर रही हूँ। नेक्स्ट है this ghee is pure, pure means होता है शुद्ध और पौर मीन्स होता है किसी भी बर्तन में डालना, सो घी शुद्ध है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है माय आंसर इज राइट, मेरा उत्तर सही है। हम यहाँ पर इस राइट को लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर जो राइट है इसका मतलब होता है लिखना। अब देखते हैं बच्चों अगला question, write the following answers. यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस हैं, उनके यहाँ पर आंसर लिखने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हाउ ओल्ड आर यू, तुम कितने वर्ष के हो? I am eight years old, मैं आठ साल का हूँ या आठ साल की हूँ। तो बच्चों यहाँ पर आप अपनी एज लिखेंगे। नेक्स्ट है what is your name, my name is Pramod. तो बच्चों आप यहाँ पर अपना नेम लिखेंगे, मेरा नाम प्रमोद है। नेक्स्ट है in which school do you read, तुम कौन से स्कूल में पढ़ते हो? I read in E D M C primary school Subhash park, मैं ई डी एम सी प्राथमिक विद्यालय सुभाष पार्क में पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ। यहाँ पर बच्चों आप अपने अपने स्कूल्स का नाम लिखेंगे। नेक्स्ट है who is your class teacher, आपकी क्लास अध्यापिका या अध्यापक कौन है? So mister Manoj is my class teacher, mister Manoj मेरे क्लास अध्यापक हैं। तो यहाँ पर आप अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। नेक्स्ट है what is the name of your school principal, आपके स्कूल के प्रधानाचार्य का या आपके स्कूल के प्रिंसिपल का क्या नाम है? So answer is the name of my school principal is mister Suresh Kumar, मेरे स्कूल के प्रिंसिपल का नाम मिस्टर सुरेश कुमार है। आप यहाँ पर सभी अपने अपने प्रिंसिपल का नाम लिखेंगे। नेक्स्ट है who is your best friend, तुम्हारा प्रिय मित्र कौन है? Keshav is my best friend, Keshav मेरा प्रिय मित्र है। तो बच्चों यहाँ पर सभी अपने अपने जो प्रिय बेस्ट फ्रेंड हैं उनका नाम लिखेंगे। नेक्स्ट है Where do you live, आप कहाँ रहते हो? I live in Subhash Park Delhi. मैं सुभाष पार्क दिल्ली में रहता हूँ या रहती हूँ। तो यहाँ पर सभी बच्चों अपना अपना एड्रेस लिखेंगे। नेक्स्ट है what is the name of your state, आपके स्टेट यानी कि राज्य का क्या नाम है? The name of my state is Delhi. मेरे राज्य का नाम दिल्ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, write ten lines on my house. मेरे घर पर दस लाइन लिखनी है। फर्स्ट है my house is in Sahibabad. मेरा घर साहिबाबाद में है। तो बच्चों आपका घर जहाँ पर भी है आप वहाँ पर उस एड्रेस को लिखेंगे। नेक्स्ट है इट हैज़ फोर रूम्स. इसमें चार कमरे हैं, तो आपके घर में जितने कमरे हैं आप उतने लिखेंगे। नेक्स्ट है it is a concrete house. यह पक्का घर है। तो बच्चों यदि आपका घर पक्का है तो आप यही लिखेंगे, यदि कच्चा है तो यहाँ पर कच्चा हाउस लिखेंगे। नेक्स्ट है it has eight doors and six windows. इसमें आठ दरवाजे और सिक्स खिड़कियां हैं। तो बच्चों आपके घर में जितने भी विंडो और डोर हैं आप उतने लिखेंगे। नेक्स्ट है we have a TV in our house. हमारे घर में टेलीविज़न भी है। नेक्स्ट है there are three bathrooms and two kitchen. घर में तीन बाथरूम हैं और दो रसोई घर हैं। घर में तीन बाथरूम हैं और दो रसोई घर हैं। नेक्स्ट है my room is green in colour. मेरा जो कमरा है उसका रंग हरा है। नेक्स्ट है all the rooms are decorated. सभी जो कमरे हैं वो सजे हुए हैं, यानी कि उनमें सजावट है। नेक्स्ट है there is a beautiful garden in front of my house. मेरे घर के सामने एक सुंदर सा बगीचा है। नेक्स्ट है my father bought this dream house. मेरे पापा ने इस सपने जैसे घर को खरीदा। तो बच्चों आगे यहाँ पर आपको एक सुंदर सा घर जो है बनाना है, एक सुंदर से हाउस की पिक्चर ड्रॉ करनी है और इसमें आपको कलर भी करना है। So students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.